हे एवरीवन, मेरा नाम है प्रेम पांडे और आप देख रहे हैं आपका अपना favourite YouTube channel educational hikes. So आज हम पढ़ने वाले हैं यार Class 8 की english के Supplementary बुक का chapter number 3 The Selfish Giant, एक स्वार्थी राक्षस के बारे में ये पूरा चैप्टर है। इस पूरे चैप्टर से हमने ऑलरेडी फर्स्ट पार्ट अपलोड कर दिया है। अगर आपने फर्स्ट पार्ट को अभी तक नहीं देखा है यार तो ऊपर आई बटन पे एक आपको लिंक मिल जाएगी, उस लिंक पर क्लिक करो और वीडियो को जरूर देखो। अब हम Part 2 स्टार्ट करेंगे। इस वीडियो में हम क्या कुछ पढ़ेंगे वो यहाँ पर इन तीन पॉइंट्स में बता दिया गया है, ठीक है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप नए हो हमारे चैनल पे यार तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि हमारे वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलो स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे, हमने फर्स्ट पार्ट में पढ़ा था कि राक्षस जैसे ही बच्चों को देखता है कि उसके बगीचे में बच्चे खेल रहे हैं, ये बात राक्षस को पसंद नहीं आती है और इसलिए राक्षस बच्चों को बाहर निकाल देता है। अब Part 2 में हम पढ़ेंगे कि किसी तरीके से बच्चे वापस उस गार्डन में चोरी से अंदर आ जाते हैं और इस चीज की खुशी मनाने के लिए जो पेड़ होते हैं ना वो अपने आप को फूलों से भर लेते हैं, फूलों से लाद लेते हैं। उन पेड़ों पर पक्षियां चहचहाने लगती हैं। और हम क्या पढ़ेंगे इस वीडियो में, हम पढ़ेंगे कि ये सारा दृश्य देखकर जो जाइंट है, जो राक्षस है, वो भी काफी खुश हो गया है। वो अपने छोटे-छोटे दोस्तों को वापस पाके काफी खुश हो गया है। Specially a little boy whom he loved dearly। खास तौर पे उन बच्चों के झुंड में एक छोटा सा बच्चा रहता है, इस बच्चे को ये राक्षस बहुत ज्यादा प्यार करता है, ठीक है। उसको भी वापस पाकर ये राक्षस खुश होता है। और क्या पढ़ेंगे हम इस चैप्टर में, हम पढ़ेंगे कि वो छोटा बच्चा केवल एक ही दिन उस बगीचे में दिखाई देता है और उसके बाद वो गायब हो जाता है। और फिर एक दिन वो वापस लौट के आता है, किस कंडीशन में वापस लौट के आता है ये हम पढ़ेंगे। चलो स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर की line by line explanation. He saw a most wonderful sight through a little hole in the wall the children had crept in. Last part के लास्ट में हमने पढ़ा था कि कुछ मधुर, कुछ प्यारी सी आवाज ये राक्षस अपने रूम में बैठे-बैठे सुनता है और जैसे ही वो खिड़की के पास आता है तो वो देखता है एक बहुत ही प्यारा सा दृश्य है। Through a little hole in the wall the children had crept in. वो क्या देखता है, वो देखता है कि इसके बगीचे में, जो बगीचे के किनारे किनारे दीवार बनी थी ना, उस दीवार में एक होल था, जैसे यहाँ पे है बिल्कुल ऐसा होल, ठीक है। इस होल से बच्चे क्रेप्ट इन मतलब चोरी से अंदर घुस आए थे and they were sitting in the branches of the trees. और उस बगीचे के हर पेड़ के ब्रांचेस पर बच्चे जाकर बैठ जाते हैं। जैसे देखो यहाँ पर एक बच्ची बैठी हुई है, यहाँ पर एक बच्चा बैठा है, यहाँ पर, और ये ऊपर चढ़ने की कोशिश कर रहा है। In every tree that he could see there was a little child. ये राक्षस हर पेड़ पे जैसे ही नजर अपनी घुमाता है तो ये देखता है कि हर पेड़ के ब्रांचेस पर कोई ना कोई बच्चा जरूर बैठा है। And the trees were so glad to have the children back. और ये पेड़ ऐसा लग रहा था कि काफी खुश है, बच्चों को वापस बगीचे में देखकर ये पेड़ भी बहुत खुश थे और इसी के लिए they had covered themselves with blossoms, और इसी के लिए इन पेड़ों ने अपने आप को फूलों से कवर कर लिया था, फूलों से ढक लिया था। And were waving their arms gently above the children's head, और ये पेड़ अपनी ब्रांचेस को ऐसे घुमा रहे थे जैसे कि वो बच्चों के सर पर अपना हाथ सहला रहे हों। ठीक है, waving gently the birds were flying about and twittering with delight. उस बगीचे में पक्षी इधर-उधर उड़ रहे थे और चहचहा रहे थे, खुशी से गा रहे थे। And the flowers were looking up through the green grass and laughing. और हमने इस चैप्टर के स्टार्टिंग में ही पढ़ा था कि जो उस बगीचे में घास थी, जो जमीन पे घास उगी हुई थी, उन घास में से छोटे-छोटे सफेद फूल आए हुए थे। वो फूल अपनी नजरें ऊपर करके बच्चों को और पेड़ों को देखते थे, खुश होते थे और हंसते थे। It was a lovely scene. पूरे बगीचे में जो दृश्य था, जो सीन था, वो बहुत ही प्यारा था। Only in one corner it was still winter. लेकिन बगीचे का एक कोना अब भी था, एक कोना ऐसा भी था जहां पर अब भी मौसम नहीं बदला था, जहां पर अब भी ठंडियों का मौसम था। It was the farthest corner of the garden. ये इस बगीचे का सबसे दूर वाला कोना है और इस कोने पर एक छोटा बच्चा खड़ा है, एक छोटा बच्चा। ये बच्चा इस राक्षस को बहुत प्यारा रहता है। क्यों रहता है, हम आगे पढ़ते हैं। He was so small that he could not reach up to the branches of the tree. ये बच्चा इतना छोटा रहता है कि वो पेड़ की शाखाओं को टच नहीं कर पाता है। And he was wandering all round it. और इसी के लिए वो पेड़ के इधर-उधर घूमता रहता है, क्राइंग बिटरली, बहुत ही दुखी होकर रोता रहता है क्योंकि वो पेड़ पर नहीं चढ़ पाता है, क्योंकि वो छोटा होता है, उसकी हाइट काफी छोटी रहती है। The poor tree was still covered with frost and snow. वो बेचारा पेड़ जिस पर बच्चा चढ़ नहीं पा रहा है, जिसको बच्चा टच नहीं कर पा रहा है, वो पेड़ अब भी बर्फ से लदा हुआ था। उस पेड़ पर अब भी फ्रॉस्ट थी, ओस की बूंदें पड़ी हुई थी। उस पेड़ पर अब भी नॉर्दर्न विंड, जो बहुत ठंडी हवाएं होती हैं, वो चल रही थी और सरसराहट की आवाज कर रही थी, रोरिंग अबव इट। तभी एक आवाज आती है, क्लाइंब अप लिटिल बॉय, छोटे बच्चे पेड़ के ऊपर चढ़ जाओ। ये आवाज खुद पेड़ की होती है। And it bent its branches down as low as it could. और इतना कहते ही इस पेड़ ने अपनी शाखाओं को, अपनी ब्रांचेस को इतना नीचे झुका लिया जितना नीचे वो झुका सकते थे। But the boy was too tiny, लेकिन छोटा बच्चा इतना छोटा था कि वो अब भी पेड़ के ब्रांचेस को टच नहीं कर पा रहा था। आगे देखते हैं क्या होता है। ये सारा दृश्य, ये सारा सीन जो है ना, वो राक्षस देखता रहता है। And the giant's heart melted as he looked out. और ये सारा सीन देख के उस राक्षस का दिल बिल्कुल पिघल सा जाता है। वो अपने आप से कहता है कि how selfish I have been, कि मैं कितना स्वार्थी हो गया था। He said, now I know why the spring would not come here. राक्षस ने कहा अब मुझे पता चला कि मेरे गार्डन में वसंत ऋतु क्यों नहीं आ रही थी, मेरे गार्डन में फूल क्यों नहीं खिल रहे थे।
अब मुझे पता चला, क्योंकि मैं बच्चों को अपने गार्डन में नहीं आने दे रहा था। और इसी के लिए इस राक्षस ने कुछ फैसला लिया, कुछ डिसीजन लिया। उसने कहा कि I will put that poor little boy on the top of the tree. सबसे पहला काम मैं क्या करूंगा कि मैं इस छोटे बच्चे को पेड़ के ऊपर चढ़ा दूंगा। And then I will knock down the wall. और उसके बाद मैं क्या करूंगा, मैं इस बगीचे के चारों ओर जो लगी हुई दीवार है, इस दीवार को मैं तोड़ दूंगा। And my garden shall be the children's playground forever and ever. और इस प्रकार से ये जो मेरा बगीचा है, जो मेरा ग्राउंड है, वो बच्चों के लिए प्लेग्राउंड का काम करेगा फॉर एवर एंड एवर, हमेशा हमेशा के लिए। He was really very sorry for what he had done. ये राक्षस खुद बहुत ज्यादा शर्मिंदा था जो उसने किया था। उसने बच्चों को अपने बगीचे से बाहर निकाला था और इस बात पे ये राक्षस बहुत ज्यादा शर्मिंदा था, सॉरी फील कर रहा था। So he crept downstairs and opened the front door quite softly. ये सारी चीजें जो हो रही थी, ये सारी चीजों को राक्षस अपने बालकनी से ही देख रहा था। और अब वो क्या किया, वो धीरे धीरे सीढ़ी से नीचे उतरा and open the front door, और अपने घर का जो सामने वाला दरवाजा रहता है उसको धीरे से सॉफ्टली बड़े ही प्यार से खोलता है and went out into the garden, और बगीचे में चला जाता है। But when the children saw him they were so frightened that they all ran away. लेकिन बच्चों ने जैसे ही इस राक्षस को देखा वे इतना डर गए कि सारे बच्चे डर के भाग गए। And the garden became winter again. और उस बगीचे में फिर से सर्दियां आ गई, फिर से वसंत ऋतु चली गई। Only the little boy did not run. लेकिन एक छोटा बच्चा जो उस पेड़ पर चढ़ने की कोशिश कर रहा था, किस पेड़ पर? मैंने बताया ना अभी कि एक गार्डन है, गार्डन का जो सबसे दूर वाला कोना है वहां पर एक पेड़ है जहां पर अब भी ठंड का मौसम है। क्यों? क्योंकि उस पेड़ पर बच्चा चढ़ नहीं पा रहा था। ठीक है, आगे देखते हैं क्या होता है। Only the little boy did not run. सारे बच्चे तो डर के भाग, भाग जाते हैं, लेकिन छोटा बच्चा वो जाइंट को, वो इस राक्षस को आते हुए नहीं देख पाता। क्यों नहीं देख पाता? For his eyes were so full of tears, क्योंकि उसकी आंखें जो थी आंसू से, आंसुओं से इतनी भरी हुई थी कि वो राक्षस को अपनी ओर आते हुए नहीं देख पाता है। And the giant stole up behind him. लेकिन राक्षस चुपके चुपके से उस बच्चे के पीछे जाकर खड़ा हो जाता है। And took him gently in his hands, और बड़े प्यार से उस बच्चे को अपने हाथों में उठा लेता है। And put him up into the tree, और पेड़ के ऊपर उस बच्चे को चढ़ा देता है। And the tree broke, and the tree broke at once into blossom, और उस पेड़ पर अचानक से वसंत ऋतु का मौसम आ जाता है। उस पेड़ पर अचानक से फूल खिल जाते हैं। And the birds came and sang on it, और जैसे ही फूल खिलता है पक्षियां भी उस पेड़ पर आ जाती है, गाने लगती है। And the little boy stretched out his two arms and flung them round the giant's neck and kissed him. ये सब कुछ देख के बच्चा इतना खुश हो जाता है कि वो अपने दोनों हाथों को स्ट्रेच करता है, आगे की तरफ खींचता है और राक्षस के गले पर रख देता है, राक्षस के गले के चारों ओर रख देता है और उसके माथे पर किस कर लेता है। मतलब उस राक्षस के ऊपर उस बच्चे को बहुत ज्यादा प्यार आ रहा था क्योंकि इसी राक्षस ने बच्चे को पेड़ के ऊपर चढ़ा दिया था। And the other children, when they saw that the giant was not wicked any longer, और बाकी बच्चों ने जैसे ही देखा कि ये राक्षस अब बिल्कुल भी दुष्ट राक्षस नहीं रहा, ये राक्षस अब सुधर गया है, बच्चे केम रनिंग, बच्चे दौड़ते हुए उस बगीचे में वापस आ जाते हैं। And with them came the spring, और उन बच्चों के साथ वसंत ऋतु भी उस बगीचे में वापस आ जाती है। तभी राक्षस कहता है कि it is your garden now, बच्चों, छोटे बच्चों, प्यारे बच्चों, अब ये गार्डन सिर्फ तुम्हारा है। And he took a great axe and knocked down the wall, और इतना कहते ही उस राक्षस ने एक बड़ी सी कुल्हाड़ी उठाई और बगीचे के चारों ओर लगी दीवालों को तोड़ दिया। And when the people were going to market, और उसके बाद जब कभी भी लोग उस बगीचे से होकर गुजरते थे 12 बजे, 12 बजे क्यों? क्योंकि उसी टाइम बच्चे स्कूल से वापस आते थे, तो लोग क्या देखते थे? देखते थे कि जो जाइंट है, जो राक्षस है, वो अपने बगीचे में बच्चों के साथ खेल रहा है। और वो बगीचा लोगों के लिए इतना ब्यूटीफुल गार्डन था क्योंकि इतना अच्छा गार्डन उन लोगों ने आज तक अपने जीवन में नहीं देखा था। ठीक है, all day long they played and in the evening they came to the giant to bid him goodbye. जो बच्चे रहते हैं वो पूरे दोपहर तो खेलते हैं और जैसे ही शाम होती है वो उस गार्डन में जाइंट के पास जाते थे, उस राक्षस के पास जाते थे और उस राक्षस को गुड बाय कहते थे। बिड का मतलब क्या होता है? अलविदा कहना या किसी से दूर जाना, उसे गुड बाय कहते थे राक्षस को और अपने घरों को चले जाते थे। लेकिन एक दिन जैसे ही बच्चे उस जाइंट को, उस राक्षस को गुड बाय कहकर जाने ही वाले थे, तभी उस राक्षस ने क्वेश्चन पूछा। राक्षस ने कहा कि where is your little companion, तुम्हारे साथ जो तुम्हारा छोटा दोस्त आता था, जिस बच्चे को मैंने पेड़ पर चढ़ाया था अपने हाथों में उठाकर, वो बच्चा कहाँ है? The giant love him the best because he had kissed him. ये जाइंट, ये राक्षस उस छोटे से बच्चे को बहुत ज्यादा प्यार करता था क्योंकि इस बच्चे ने उस जाइंट के माथे पर किस किया था। और जब बच्चे ने उस राक्षस के माथे पर किस किया था ना, तो राक्षस का दिल, दिमाग बिल्कुल एकदम परिवर्तित सा हो गया था, बदल सा गया था।
We don't know, answered the children. बच्चों ने कहा कि हमें नहीं पता, he has gone away, वो बच्चा कहीं चला गया होगा। You must tell him to be sure and come tomorrow. राक्षस कहता है कि तुम उस बच्चे से कहना कि अब वो इस बगीचे में आके खेल सकता है, वो श्योर हो सकता है मैं उसे नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा। तुम उस बच्चे से कहना कि वो कल आए और इस बगीचे में खेलना शुरू कर दे। Said the giant. किसने कहा? राक्षस ने कहा। But the children said that they did not know where he lived. लेकिन बच्चों ने कहा कि हमें नहीं पता कि वो छोटा बच्चा कहाँ रहता है, क्योंकि इसके पहले बच्चों ने उस लिटिल बॉय को, उस छोटे से बच्चे को और कहीं पर भी नहीं देखा था। And the giant felt very sad. लेकिन राक्षस जैसे ही ये सुनता है कि उस छोटे बच्चे को इन बच्चों ने पहले कभी नहीं देखा, इन्हें नहीं पता कि वो छोटा बच्चा कहाँ रहता है, ये सुनकर राक्षस बहुत ज्यादा उदास हो गया। Every afternoon when school was over, the children came and played with the giant. हर दोपहर जब बच्चे स्कूल से वापस आते थे, जब उनका स्कूल खत्म हो जाता था, ओवर हो जाता था, द चिल्ड्रन केम, बच्चे उस गार्डन में आते थे और उस राक्षस के साथ खेलते थे। But the little boy whom the giant loved was never seen again. लेकिन वो छोटा बच्चा जिस बच्चे को ये राक्षस बहुत ज्यादा प्यार करता था, वो दोबारा उस बगीचे में नहीं दिखाई दिया। The giant was very kind to all the children. ये राक्षस ना उस छोटे से बच्चे को तो प्यार करता ही था, उसके साथ साथ बाकी सारे बच्चों के साथ ये राक्षस बहुत दयालुता भरा व्यवहार करता था या बहुत काइंड हार्टेड हो गया था। लेकिन फिर भी वो अपने इस छोटे से दोस्त को बहुत मिस करता था, बहुत लॉन्ग्ड। लॉन्ग्ड का मतलब क्या होता है? किसी की इच्छा रखना, किसी का इंतजार करना या किसी चीज के लिए ऐसे कह सकते हो तड़पना, ठीक है। तो वो राक्षस जो था वो अपने उस छोटे से बच्चे, जो छोटा सा दोस्त था ना उसका, जिसको राक्षस ने अपने हाथों से उस पेड़ के ऊपर बिठाया था, उस दोस्त को ये राक्षस बहुत मिस करता है। And often spoke of him, और बाकी बच्चों से उस छोटे बच्चों की बात अक्सर किया करता था कि कहता था, ये कहता था कि how would like to see him, मैं कितना पसंद करता था उस छोटे बच्चे को देखना। अब जैसे जैसे साल बीतते गए, years went by and the giant grew very old and feeble. जैसे जैसे साल बीतते गए राक्षस बूढ़ा होता गया और कमजोर भी हो गया। फीबल का मतलब क्या होता है? कमजोर हो जाना। He could not play about any more. अब ये राक्षस बच्चों के साथ अब बिल्कुल भी नहीं खेल पाता था क्योंकि ये बूढ़ा हो गया था। So he sat in a huge armchair and watched the children at their games and admired his garden. और इसलिए अब ये राक्षस बेचारा बच्चों के साथ खेल तो पाता नहीं था, अब क्या करता था वो, अब वो एक बड़े से ह्यूज से आर्म चेयर। आर्म चेयर का मतलब क्या होता है? ऐसा चेयर जिसमें ये आर्म्स को रेस्ट कराने वाली ये जो वुडन ब्लॉक लगी है ना, जिसमें ये, जिस चेयर में ये रहती है, इसको हम आर्म चेयर कहते हैं। तो ये राक्षस बड़े से आर्म चेयर में बैठता था और बच्चों को खेलते हुए देखता था और अपने गार्डन की प्रशंसा करता था, अपने गार्डन को एडमायर करता था, अपनी गार्डन की तारीफ किया करता था। कहता था कि I have many beautiful flowers, he said. राक्षस कहा करता था कि मेरे बगीचे में तो बहुत सुंदर सुंदर फूल हैं, but the children are the most beautiful flowers of all. लेकिन ये बच्चे मेरे बगीचे के सबसे सुंदर फूल हैं। One winter morning he looked out of his window as he was dressing. अब ठंडियों का मौसम आ गया था, वसंत ऋतु जा चुकी थी और एक ठंडियों की सुबह की बात है, जब राक्षस अपने कपड़े पहन रहा था ना, तो वो अपनी खिड़कियों के बाहर बगीचे को भी देख रहा था। He did not hate the winter now. अब ये राक्षस ठंडियों के मौसम को और ज्यादा नफरत नहीं करता था, अब ये ठंडियों के मौसम को भी पसंद करता था, क्योंकि ये राक्षस जानता था कि ठंडियों का मौसम आया है, इसका मतलब क्या है? It was merely the spring asleep. इसका मतलब केवल इतना है कि वसंत ऋतु कुछ महीने के लिए सोने चली गई है और स्प्रिंग के साथ-साथ स्प्रिंग सीजन में जो फ्लावर्स खिलते हैं ना, वो भी रेस्ट करने चले गए हैं। इसी के लिए अब ये राक्षस ठंडियों के मौसम को भी पसंद करता था, क्योंकि वो जानता था कि वापस उसके बगीचे में स्प्रिंग सीजन कुछ महीनों बाद आ जाएगी। Suddenly he rubbed his eyes in wonder and looked and looked. अचानक इस राक्षस ने कुछ ऐसा देख लिया कि ये अपनी आँखों को मसलने लगा। एकदम आश्चर्य हो गया ये राक्षस, और आश्चर्य होकर ये किसी चीज को बस देखे जा रहा था, देखे जा रहा था। It certainly was a marvellous sight. जरूर इस राक्षस ने कुछ गजब की, कुछ शानदार चीज देख ली होगी। उसने क्या देखा था? इस राक्षस ने देखा कि in the farthest corner of the garden was a tree. इसने देखा कि बगीचे का जो सबसे दूर वाला कोना था ना, वहाँ पर एक पेड़ था, और ये पेड़ प्यारे प्यारे सफेद सफेद ब्लॉसम्स, फूलों से ढका हुआ था। इट्स ब्रांचेस वर गोल्डन. इस पेड़ की जो शाखाएँ थी, जो ब्रांचेस थी, वो सुनहरे कलर की थी। And silver fruit hung down from them. और इस पेड़ से चांदी रंग के फूल लटक रहे थे। And underneath it stood the little boy he had loved. और इस पेड़ के नीचे वही छोटा बच्चा खड़ा था जिस छोटे बच्चे को राक्षस बहुत ज्यादा प्यार करता था। Downstairs ran the giant in great joy. जैसे ये राक्षस उस छोटे बच्चे को देखता है, एकदम खुश हो जाता है और खुश होकर वो सीढ़ियों से नीचे दौड़ते हुए आता है and out into the garden, और अपने बगीचे में पहुँच जाता है। He hastened across the grass. वो दौड़ते हुए, हैसेंड का मतलब जल्दीबाजी में जो ग्राउंड में घास उगी हुई थी उससे होते हुए बच्चे के पास, उस पेड़ के पास पहुँच जाता है। And when he came quite close, his face grew red with anger. और जैसे ही ये राक्षस उस बच्चे के पास पहुंचता है, इसका चेहरा गुस्से से एकदम लाल हो जाता है और ये राक्षस चिल्ला के कहता है कि who hath dared to wound thee, who hath dared to wound thee का मतलब क्या है? Who had dared to wound thee का मतलब है यू, हैथ का मतलब है हैड। इसका मतलब पूरे सेंटेंस का मतलब क्या है कि तुम्हें चोट पहुंचाने की हिम्मत किसने की। ये राक्षस गुस्सा हो गया और उस छोटे बच्चे से पूछने लगा कि तुम्हें चोट किसने पहुंचाई, क्योंकि उस छोटे बच्चे के हथेलियों में जो हाथ के पाम्स होते हैं, जो हथेलियां होती हैं ना, उन हथेलियों में बच्चे के दो नाखून के निशान लगे थे, prints of two nails, and the prints of two nails were on the little feet. हाथ के हथेलियों पे तो नाखून के निशान थे ही, उसके साथ साथ पैरों पे भी दो नाखूनों के निशान उस बच्चे के थे। ठीक है, who hath dared to wound thee. अब ये चोट लगी हुई थी और ऐसा लग रहा था कि उस बच्चे को किसी जानवर ने अटैक किया हो या मारा हो। ठीक है, अब ये सब देखकर ये राक्षस कहता है कि तुम्हें चोट पहुंचाने की हिम्मत किसने की। Who hath dared to wound you, cried the giant. ये राक्षस चिल्लाते हुए कहा कि तुम्हें चोट पहुंचाने की हिम्मत किसने किया। टेल मी, मुझे बता दो छोटे बच्चे, क्योंकि मैं अपना तलवार उठा के ले जाऊंगा एंड स्ले हिम, और उसका कत्ल कर दूंगा, उसे मार डालूंगा। स्ले हिम का मतलब कत्ल कर देना। ठीक है, आगे देखते हैं क्या होता है। बच्चा कहता है नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, मुझे किसी ने चोट नहीं पहुंचाई है, but these are the wounds of love. ये जो चोट है ये प्यार की चोट है। हु आर थाउ। अब ऐसा सुनते ही राक्षस एकदम आश्चर्य हो जाता है। वो पूछता है कि हु आर थाउ, मतलब तुम कौन हो, हु आर यू. ये यहाँ पर ओल्ड english की यूज किया गया है कहीं कहीं पर, इसका मतलब बस आप इतना जान के चलना, हु आर यू मतलब तुम कौन हो। राक्षस जैसे ही उस बच्चे के मुंह से सुनता है कि ये जो चोट लगी है ये प्यार की चोट है, ये राक्षस पूछता है कि तुम कौन हो, and a strange awe fell on him. और इतना कहते ही उस राक्षस के मन में ना बच्चे के लिए अजीब सी रिस्पेक्ट आ जाती है। स्ट्रेंज ऑ का मतलब क्या होता है? स्ट्रेंज का मतलब तो होता है अजीब, ऑ का मतलब होता है फीलिंग ऑफ रिस्पेक्ट, किसी के लिए इज्जत महसूस करना। ठीक है, तो उस राक्षस के मन में अचानक उस बच्चे के लिए इज्जत आ जाती है और इसी के लिए वो अपने घुटनों पर बैठ जाता है उस बच्चे के सामने और बैठकर कहता है कि बच्चे तुम कौन हो। And the child smiled on the giant. और जब बच्चा ये सुनता है तो बच्चा हंसता है उस राक्षस के ऊपर और कहता है कि you let me play once in your garden. तुमने याद करो एक बार अपने गार्डन में मुझे खेलने दिया था। Today you shall come with me to my garden. आज मैं तुम्हें अपने साथ अपने गार्डन में लेके चलूंगा। और मेरा गार्डन कहाँ पे है?
स्वर्ग में है, जन्नत में है। इसका मतलब क्या है? राक्षस का समय पूरा हो चुका था, अब राक्षस को लेने ये बच्चा स्वर्ग ले जाने आया था, ठीक है। And when the children ran in that afternoon, और उसके बाद बच्चे जब स्कूल से उस दोपहर वापस लौट के आते हैं तो they found the giant lying dead under the tree. वो देखते हैं कि वो राक्षस मरा पड़ा हुआ है उसी पेड़ के नीचे, all covered with white blossoms, और उस राक्षस के ऊपर सफेद सफेद फूल पूरे पड़े हुए थे और उस सफेद फूलों ने ना उस राक्षस की डेड बॉडी को कवर कर लिया था बिल्कुल ऐसे, ठीक है। और ये थी हमारी स्टोरी The Selfish Giant, जिसे लिखा था ऑस्कर विल्डे ने। आई होप इस चैप्टर को पढ़ने में आपको बहुत अच्छा लगा होगा यार। अगर आपको चैप्टर की किसी भी लाइन या समझ में नहीं आई है तो कमेंट जरूर करना या दोबारा प्लेबैक करके देखना, आपको वो लाइन समझ में जरूर आएगी। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।